हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Diler Purvanchal में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको उत्तर प्रदेश के बड़े राजनेता शैलेंद्र यादव ललई के बारे में बताने जा रहे हैं। शैलेंद्र यादव ललई का जन्म 1 जुलाई 1965 को उत्तर प्रदेश के जौनपुर के पखनपुर में हुआ। इनके पिता का नाम तालुकदार यादव, जो कि वे एक किसान थे। शैलेन्द्र यादव ललई ने दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की है। बात करें शैलेंद्र यादव की तो शैलेंद्र यादव छात्र जीवन से ही समाज सेवा और राजनीति की ओर आकर्षित थे। ललई यादव उत्तर प्रदेश की राजनीति में तब उभर कर आए जब वर्ष 1985 में उन्हें युवा लोक दल की प्रदेश कार्यकारिणी का सदस्य बनाया गया। इसके बाद ललई यादव राजनीति में आगे बढ़ते चले गए। ललई यादव 2002 में बसपा के टिकट से पहली बार जौनपुर की खूटनहान विधानसभा से बाहुबली उमाकांत यादव को चुनाव में हराकर विधानसभा पहुँचे। पहली बार जब वे बाहुबली उमाकांत को चुनाव में हराए तो उनका नाम पूरे उत्तर प्रदेश में जोर शोर से चलने लगा। ललई यादव इसके बाद उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक उभरते हुए सितारे बन गए और उनका नाम सभी की जुबान पर छाने लगा। ललई यादव तब से लगातार विधायक चुनकर आते रहे हैं और वे एक तेज तर्रार नेता के तौर पर जाने जाते हैं। ललई यादव एक लोकप्रिय नेता हैं। 2003 में मुलायम सिंह की सरकार में ललई यादव को राज्य मंत्री के रूप में मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। उसके बाद फिर 2012 में अखिलेश यादव की सरकार जब बनी तो अखिलेश यादव की सरकार में भी ललई यादव को ऊर्जा एवं नियोजन विभाग के मंत्री बनाया गया। ललई यादव को मुलायम सिंह और अखिलेश यादव का काफ़ी करीबी नेता कहा जाता है और जौनपुर के वे बड़े लोकप्रिय नेता के तौर पर जाने जाते हैं। ललई यादव गरीबों और मजलूमों के लिए पूरा मुद्दा विधानसभा में उठाते हैं। ललई यादव एक तेज तर्रार के नेता पर तौर पर जाने जाते हैं और वे एक लोकप्रिय नेता हैं। तो ये रहे दोस्तों पूर्व मंत्री शैलेंद्र यादव ललई। अगर आपको इनके बारे में ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।